नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily news analysis 29 जनवरी 2022। आज के इंपॉर्टेंट न्यूज़ कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहले हेडलाइंस। सुप्रीम कोर्ट ने 12 महाराष्ट्र BJP MLAs का जो एक साल का suspension था उसे कैंसिल किया है। इस टॉपिक के ऊपर हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे बैकग्राउंड के साथ। फिर देखिए आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम से रिगार्डिंग इंडियन रेलवेज की तरफ से कुछ क्लैरिफिकेशन आया है, वो क्या है देखेंगे। फिर गवर्नमेंट we अनंत नागेश्वरन को चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर अपॉइंट किया है, वो देखेंगे। फिर देखिए 2022 बीजिंग विंटर ओलंपिक्स में Russian president Vladimir Putin attend करने वाला है। इसके साथ साथ रशिया और चाइना के बीच में जो रिलेशन है उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। फिर गूगल जो है Indian telecom operator Bharti Airtel में वन बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करने वाला है, इस न्यूज़ के ऊपर भी डिस्कशन होगा। अब देखिए दोस्तों, finally states must decide on SC ST quota in promotion Supreme Court. ये थोड़ा सा ट्रिकी टॉपिक है दोस्तों, तो इसमें काफ़ी कुछ जजमेंट्स वगैरह बोलना पड़ेगा, इसलिए अलग से एक वीडियो में मैं आपको ये जो न्यूज़ है समझाऊंगा। इस वीडियो में केवल मैं पांच न्यूज़ डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहला news, Supreme Court quashes one year suspension of twelve MLA। देखिए बात यह है, लास्ट ईयर जब महाराष्ट्र लेजिस्लेटिव असेंबली का मानसून सेशन जब चल रहा था तब ओबीसी रिजर्वेशन को लेके कुछ इश्यू के ऊपर डिबेट हुआ था। वो डिबेट वायलेंट हो जाता है। इसके बाद ऑपोजिशन की तरफ से 12 BJP MLA स्पीकर के चैम्बर में पहुंच के कुछ ग्रोसली डिसऑर्डरली कॉन्डक्ट करते हैं। आप देखिए दोस्तों, ये ग्रोसली डिसऑर्डरली कॉन्डक्ट मतलब आप समझ सकते हो क्या होगा। अक्सर आप देखते होंगे हमारे पार्लियामेंट में भी होता है ऑपोजिशन की तरफ से, कभी-कभी वो स्पीकर के चैम्बर में पहुंच जाता है, स्पीकर के ऊपर चिल्लाता है, कभी-कभी बिल फाड़ देते हैं। तो इस तरह की एक्टिविटीज होते रहते हैं, चाहे वो पार्लियामेंट हो या फिर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज हो। तो जो भी है, स्पीकर ने इन 12 BJP MLAs को एक साल के लिए सस्पेंड किया था। तो ऑब्वियस सी बात है, इन सारे एमएलएस पहुंच गए कोर्ट। तो फाइनली ये केस पहुंच गया था सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में इसका हियरिंग हुआ। तो कल सुप्रीम कोर्ट ने अपना जजमेंट दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला, स्पीकर ने ये जो वन ईयर suspension दिया है ना 12 महाराष्ट्र BJP लेजिस्लेटर्स को, ये इरेशनल एक्ट है। इस तरह एक साल के लिए आप कोई एमएलए को सस्पेंड नहीं कर सकता, क्योंकि ये हमारे पूरा डेमोक्रेटिक सेटअप को अफेक्ट करते हैं। क्योंकि देखिए, जब आप एमएलएस को सस्पेंड करते हैं, वो एमएलएस एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट करते हैं, तो एक साल के लिए वो कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट करने के लिए कोई नहीं रहेगा। इस तरह आप कैसे कर सकते हो? तो ऊपर से इस तरह 12 BJP MLAs को जब सस्पेंड करते हो तो गवर्नमेंट को थोड़ा और मेजोरिटी मिल जाता है। वैसे ही जो रूलिंग पार्टी होगा उसकी मेजोरिटी के ऊपर वो काम करते हैं ना। तो जब आप ऑपोजिशन के 12 BJP MLAs को सस्पेंड भी करोगे तो उनकी जो मेजोरिटी का जो पावर है वो और बढ़ जाएगा, बिल्स वगैरह इसलिए पास हो जाएगा, है कि नहीं? मतलब ऑपोजिशन की तरफ से 12 एमएलएस को आपने सस्पेंड किया। तो जो भी ये खुल मिला के सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये जो suspension एक्ट है ये इरेशनल है, ये आप नहीं कर सकते, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने ये वन ईयर suspension को कैंसिल किया।
कोर्ट ने साथ में यह भी बोला suspension वाज एसेंशियली ये डिसिप्लिनरी मेजर। देखिए प्रिसाइडिंग ऑफिसर एमएलए को सस्पेंड कर सकता है अगर कोई एमएलए हाउस का जो डेली बिजनेस है, एक्टिविटीज है, उन्हें डिस्टर्ब कर रहा है, ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है, तो इन सारे सिचुएशंस में आप suspension वाला जो प्रोविजन है वो यूज कर सकते हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है आप एक साल के लिए सस्पेंड करो। इस तरह लॉन्ग टर्म suspension से क्या होता है, हमारा जो डेमोक्रेटिक सेटअप है वो बदल जाएगा। देखिए एक डेमोक्रेटिक सेटअप में अपोजिशन पार्टी का रोल क्या है मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। जब आप अपोजिशन पार्टी का स्ट्रेंथ को डिलिबरेटली कम करोगे, वो भी एक साल के लिए, तो मेजोरिटी पार्टी का जो काम है वो ईजी हो जाएगा, बिल्स के ऊपर ज़्यादा डिस्कशन नहीं होगा, अपोजिशन की तरफ से ज़्यादा प्रोटेस्ट नहीं होगा। देखिए ये सबका एक बैलेंस मेंटेन करना होता है एक डेमोक्रेटिक सेटअप में। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला स्पीकर को हमेशा एक ग्रेडेड अप्रोच अपनाना चाहिए based on objective and rational standards. उन्हें हमेशा ये इंश्योर करना चाहिए that the house function smoothly, house की जो फंक्शन है वो स्मूथली चलना चाहिए। अब दोस्तों हम कुछ आर्ग्यूमेंट्स बाय महाराष्ट्र असेंबली क्या-क्या थे वो देखेंगे। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स आ रहा है जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आर्टिकल 212 ये क्या कहता है, the validity of any proceedings in the legislature of a state shall not be called in question on the ground of any alleged irregularity of procedure. Simple भाषा में दोस्तों, एक लेजिस्लेचर ऑफ ए स्टेट के अंदर जितने भी प्रोसीडिंग्स हो रहा है इसकी वैलिडिटी कोई भी कोर्ट में क्वेश्चन नहीं कर सकते, ये आर्टिकल 212 क्लोज 1 कहता है। अब आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया होगा, तो फिर सुप्रीम कोर्ट कैसे इंटरवीन किया उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, वेट कीजिए। फिर एक है आर्टिकल 194, ये basically powers and privileges of the house के बारे में बोलता है। देखिए कोई भी मेंबर अपने प्रिविलेजेस का मिसयूज अगर करोगे तो उन्हें सस्पेंड किया जा सकता है through the inherent powers of the house, ये आर्टिकल 194 कहता है। ठीक है, आप देखिए दोस्तों, however the court has clarified in previous rulings that the judiciary can intervene in case of an unconstitutional act done by the house. अगर कोई हाउस कोई अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट करते हैं तो ऑब्वियसली जुडिशरी कैन इंटरवीन, ये सुप्रीम कोर्ट ने अपना पहला रूलिंग्स में क्लियर किया है। तो अब आप समझ गए ना कि सुप्रीम कोर्ट के पास ये केस कैसे पहुंच गया और सुप्रीम कोर्ट ने अपना जजमेंट क्यों बोला। नाउ सुप्रीम कोर्ट के आर्ग्यूमेंट्स क्या-क्या थे, this is also very important, ध्यान से सुनिएगा। देखिए सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है, ये जो एक साल का suspension है एमएलएस का, this is violation of basic structure of the constitution. वो कैसे? देखिए कॉन्स्टिट्यूशन सारे सिटीजन्स को कुछ राइट्स प्रोवाइड किया है, उन राइट्स में से एक है हमारे लिए एक रिप्रेजेंटेटिव होना लॉ मेकिंग बॉडी में, इस केस में स्टेट लेजिस्लेचर में। जब आप एमएलएस को एक साल के लिए सस्पेंड करते हो तो वो एमएलएस जिन कॉन्स्टिट्यूएंसी से बिलोंग करते हैं उन कॉन्स्टिट्यूएंसी के जो सिटीजन्स हैं उनके लिए कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं रहेगा एक साल के लिए। ऐसे कैसे हो सकता है? देखिए कॉन्स्टिट्यूएंसी के वोटर्स अपना रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करके भेजा था स्टेट लेजिस्लेचर में। अब वो एमएलए कुछ गलती किया, उन्हें आप सस्पेंड करते हो, वो भी एक साल के लिए, तब वो कॉन्स्टिट्यूएंसी के सिटीजन्स के वेलफेयर देखने के लिए कौन रहेगा? तो ये हमारी डेमोक्रेटिक सेटअप को तोड़ रहा है, सिटीजन का जो बेसिक राइट्स है उन्हें वायलेट कर रहा है, है कि नहीं? इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये जो एक साल का suspension है, this is violating the basic structure of the constitution, right? आप देखिए, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, basic structure of the constitution को कभी भी वायलेट नहीं कर सकता करके कौन सा केस में सुप्रीम कोर्ट ने अपना रूलिंग दिया था पहली बार? कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। फिर देखिए और एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है दोस्तों, आर्टिकल 190 क्लॉज 4, ये क्या कहता है? If for a period of 60 days a member of house of the legislature of a state is without permission of the house absent from all meetings thereof, house may declare his seat vacant. अगर 60 डेज से ज़्यादा कोई भी member legislature of the state से एब्सेंट रहते हैं, वो सीट को हाउस वेकेंट डिक्लेयर कर सकता है। ये आर्टिकल 190 क्लॉज 4 कहता है। पर देखिए दोस्तों, इस आर्टिकल 190 क्लॉज 4 के बारे में जब बेंच ने बोला तब महाराष्ट्र स्टेट असेंबली का एक काउंटर आर्ग्यूमेंट था, वो भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए दोस्तों, इसमें लिखा है अगर कोई एब्सेंट है तो the house may declare, इसमें लिखा है हाउस मे डिक्लेयर, मतलब हाउस के पास पावर है वेकेंट डिक्लेयर करने का। मान लिया 60 डेज के ज्यादा अगर कोई मेंबर एब्सेंट रहता है तो वो सीट वेकेंट डिक्लेयर कर सकता है करके, पर ये पावर तो हाउस के पास है ना। तो स्टेट असेंबली बेसिकली हाउस ने ये बोला ये तो हम डिसाइड करेंगे ना उसे वेकेंट डिक्लेयर करना है नहीं डिक्लेयर करना है। तो बस एक काउंटर आर्ग्यूमेंट था, मैंने आपको जस्ट बोल दिया, ठीक है। तो इस तरह भी पढ़ा जाता है एक एक प्रोविजंस को, इसलिए मैंने बोला, ठीक है। एक एक वर्ड जो है ना, इसमें जो मैं लिखा है ना, this is also very important. इस तरह एडवोकेट्स पकड़ते हैं, एक एक लॉ में जो लिखा है ना उसमें एक एक वर्ड को पकड़ के वो आर्ग्यू करते हैं। जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन मैंने बोला। वैसे फाइनल रूलिंग तो आ गया दोस्तों, मैंने आपको बता दिया। जो एक साल का suspension है उसे कैंसिल किया है, एमएलए अभी वापस ज्वाइन करेगा क्योंकि ऑलरेडी काफी टाइम बीत चुका है। Paper three general studies 2 parliament and state legislatures में ये न्यूज आपको काम आएगा। Now government appoints doctor V Anantha Nageswaran as chief economic adviser. देखिए अगले मंडे को economic survey and union budget for 2022-23 present होने वाला है। इकोनॉमिक सर्वे हमेशा यूनियन बजट से पहले प्रेजेंट करते हैं। ये सब के बारे में हम इन डिटेल पहले डिस्कस किया है और भी डिस्कस करेंगे जब इकोनॉमिक सर्वे पेश होगा, ठीक है। तो आप टेंशन मत लीजिए, अभी के लिए ये समझ लीजिए कि अगले मंडे को economic survey and union budget जो है प्रेजेंट होने वाला है। उससे पहले गवर्नमेंट ने डॉक्टर वी अनंत नागेश्वरन को as its chief economic adviser appoint किया है। इकोनॉमिस्ट नागेश्वरन एक ऑथर है, टीचर है, कंसल्टेंट है and several business schools and institute of management में पढ़ाया है, इंडिया में भी और सिंगापुर में भी, ठीक है। And the CEA plays a key role in bringing out the economic survey. देखिए इकोनॉमिक सर्वे प्रेजेंट करने में चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर का जो रोल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राइट। वही प्रेजेंट करते हैं इकोनॉमिक सर्वे।
Which presents the economic report card of the government during the year and suggestions on possible reforms. देखिए बेसिकली इकोनॉमिक सर्वे से हमें गवर्नमेंट का एक रिपोर्ट कार्ड मिल जाता है, इकोनॉमी कैसे परफॉर्म किया एंड क्या-क्या रिफॉर्म्स हो सकते हैं, ये सब के बारे में हमें इकोनॉमिक सर्वे से पता चला। आपके प्रिपरेशन में भी economic survey is very important, इसलिए जैसे इकोनॉमिक सर्वे प्रेजेंट होगा इसके पूरे डिटेल्स हम आपको समझाएंगे, ठीक है। आप देखिए दोस्तों, प्रीवियस सीए का नाम था K V Subramanian, 3 year term था, वो दिसंबर में खत्म हो गया था। And Nageswaran ji economic advisory council to the prime minister का भी पार्ट था 2019 टू 2021 में। Now chief economic adviser post के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स। ये जो पोस्ट है this is equal to the rank of secretary to the government of India. He is the head of economic division of the department of economic affairs, ministry of finance, government of India. Chief economic adviser को सीनियर आईएएस ऑफिसर से भी सेलेक्ट किया जा सकता है या फिर आउटसाइड से like some professors of economics से भी सेलेक्ट किया जा सकता है। जैसे अभी हुआ, नागराजन साहब तो कोई सीनियर आईएएस ऑफिसर तो नहीं है, तो he is the, he is a professor, he is a economist, तो ऐसे भी सेलेक्ट किया जा सकता है, ठीक है। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है आईएएस ऑफिसर से ही सेलेक्ट करना करके, ये गवर्नमेंट का डिसीजन है। एंड इनका की रोल क्या है, to determine the government's overall strategy in managing the economy. तो देखिए नाम से आपको पता चल गया होगा, he is an economic adviser. हमारी इकोनॉमी को मैनेज करने के लिए क्या-क्या स्ट्रैटेजीज यूज करना है वो सब यही एडवाइस करते हैं। फिर ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को एडवाइस करते हैं on matters related to finance, commerce, trade, economy etcetera. ये डायरेक्टली मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस को रिपोर्ट करते हैं। एंड इकोनॉमिक डिवीजन का हेड है, मैंने आपको बता दिया। एंड इकोनॉमिक डिवीजन का काम क्या है, examines domestic and international economic trends. देखिए डोमेस्टिक इकोनॉमिक ट्रेंड क्या है, इन्फ्लेशन, डिफ्लेशन, ये सारी चीज़ें, wholesale price index, consumer price index, ये सब जितने भी इकोनॉमी से रिलेटेड है वो सब मॉनिटर करते हैं। इकोनॉमिक ट्रेंड्स मॉनिटर करते हैं, चाहे वो डोमेस्टिक हो या फिर इंटरनेशनल हो। फिर it undertakes research studies focusing on economic policies and management of the economy. काफ़ी सारे स्टडीज भी अंडरटेक करते हैं, कैसे इकोनॉमिक पॉलिसीज को फ्रेम करना है, मैनेज करना है। And based on its research it provides advice to the government of India. Research वगैरह करने के बाद जो रिजल्ट्स है उस हिसाब से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को वो एडवाइस करते हैं on economic matters, right. So paper 3 general studies 2, government policies, appointments to key post में न्यूज़ आपको काम आएगा। अगला न्यूज़ है railway acts promptly to address concerns and doubts. बात हो रही है RRB NTPC graduate and under graduate exams का, जिनका रिजल्ट्स अनाउंस हुआ था 14 जनवरी 2022 को। रिजल्ट्स अनाउंस होने के बाद काफ़ी स्टूडेंट्स ने अपना कंसर्न रेज किया था, काफ़ी प्रोटेस्ट हुए थे, उसके बारे में आपको पता ही होगा। इसके बाद railway in concerns and doubts को एड्रेस करने के लिए प्रॉम्प्टली एक्शन लिया है। सबसे पहली बात, railway recruitment board second stage computer based test of NTPC and first stage computer based test of level 1 को पोस्टपोन किया है और एक हाई पावर कमेटी कंप्रेस किया है ऑफ सीनियर ऑफिशियल्स स्टूडेंट्स के कंसर्न्स को देखने के लिए। इसके बाद कमिटी इन सारे कंसर्न्स को देखने के बाद आपने जो रिकमेंडेशन है वो फोर्थ मार्च 2022 तक, मतलब जितना जल्दी हो सके फोर्थ मार्च 2022 तो एक मैं बोलूँगा अच्छा डेट है। वैसे गवर्नमेंट की तरफ से जब भी कोई कमेटी कॉन्स्टिट्यूट होता है उनके जो रिपोर्ट है बहुत बाद में आता है, ठीक है, टाइम लगता है। पर ये देखिए एक ही महीने में ये पूरा अपना रिकमेंडेशन सबमिट करेंगे, ये भी बोल। नाउ कैंडिडेट्स ने जितना कंसर्न्स रेज किया उसे रेलवे ने एड्रेस किया है। अब रेलवेज की तरफ से क्या-क्या क्लैरिफिकेशन है ये भी देखते हैं। सबसे पहला सवाल ये था, ये जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट था वो दो स्टेज में क्यों कंडक्ट करा रहे हैं, एक ही स्टेज में भी तो कंडक्ट किया जा सकता था। तब रेलवेज ने ये बोला, देखिए इस एग्जामिनेशन के लिए पूरा एक करोड़ से ज़्यादा लोग अप्लाई किए थे। अब इन एक करोड़ से ज़्यादा लोगों का जो एग्जामिनेशन है वो एक ही स्टेज में कंडक्ट करने से एक्सटेंसिव नॉर्मलाइजेशन प्रोसीजर्स करना पड़ेगा। क्या होता है नॉर्मलाइजेशन? ये तो ऐसा एस्पिरेंट आपको बताने की जरूरत तो नहीं है, फिर भी मैं आपको सिंपल भाषा में बता देता हूँ। देखिए जब कोई एग्जामिनेशन अलग-अलग शिफ्ट में कंडक्ट करते हैं, जब एक करोड़ लोगों का आपको एग्जामिनेशन कंडक्ट कराना है तो एक ही दिन में तो नहीं हो सकता, कम से कम एक दो महीना लग जाएगा, एक दो महीना नहीं उससे भी ज़्यादा लग सकता है, ठीक है। तो अलग-अलग शिफ्ट होगा, तो अलग-अलग शिफ्ट में जो डिफिकल्टी लेवल है वो अलग-अलग हो सकता है। तो कुछ कैंडिडेट्स के लिए एग्जामिनेशन ईजी हो जाएगा, कुछ कैंडिडेट्स के लिए एग्जामिनेशन टफ हो जाएगा। तो उस हिसाब से कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स दे देते हैं जो डिफिकल्ट शिफ्ट वाले स्टूडेंट्स को, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं नॉर्मलाइजेशन। तो वो सब देख के करते हैं, उसके लिए एक फॉर्मूला भी है, ये सब आपको पता ही होगा वैसे। तो रेलवेज ने बोला जब एक करोड़ से ज्यादा लोगों का एग्जाम हम कंडक्ट कराएंगे, नॉर्मलाइजेशन जब प्रोवाइड करेगा ना तो एक्सटेंसिव हो जाएगा, इतने लोगों के लिए नॉर्मलाइजेशन देना पड़ेगा, इसलिए हमने ये दो स्टेज में कंडक्ट करा रहा है। कहने का मतलब यह है, पहला टीयर वन कंडक्ट कराएंगे, उसमें जो क्लियर होगा वो टीयर टू में बैठेंगे। तो लोगों को इस तरह हम शॉर्ट लिस्ट कर सकते हैं, यही क्लैरिफिकेशन दिया। ये तो लॉजिकल लग रहा है दोस्तों। देखिए एक करोड़ कुछ कम संख्या तो नहीं है, इतने लोगों का एग्जामिनेशन कंडक्ट कराना कोई छोटी बात भी नहीं है। तो इस तरह अलग-अलग स्टेज में एग्जाम कंडक्ट कराना होगा, साउंड्स लॉजिकल। नाउ अगला कंसर्न ये था over the number of candidates being shortlisted for second stage CBT. देखिए कैंडिडेट्स ने रेलवे से ये क्वेश्चन पूछा, आपने जो second stage computer based test के लिए कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया है वो किस हिसाब से किया और कितने लोगों को किया। तो रेलवे ने अपना जवाब दिया है, उनका सेंट्रलाइज्ड एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन वन बार टू थाउजेंड नाइनटीन में ये क्लियरली प्रिस्क्राइब था कि 20 times the notified vacancies will be called for second stage CBT. इसका मतलब क्या है, मान लीजिए 100 वैकेंसी है तो वो सेकंड स्टेज के लिए इंटू ट्वेंटी, टू थाउजेंड कैंडिडेट्स को बुलाएंगे। देखिए ये तो हर जगह चलता है, कुछ एग्जाम्स में तो ओनली इंटू टेन बुलाते हैं, जैसे I B P S, S B exams में अगर मान लीजिए 100 वैकेंसी है तो केवल वो मेंस के लिए 1000 कैंडिडेट्स को बुलाते हैं, मतलब ऊपर का जो 1000 लोग होगा वही अपीयर करेगा मेन मेंस एग्जामिनेशन के लिए। पर आरआरबी एग्जाम्स में ऊपर का 2000 लोगों को, मतलब अगर 100 वैकेंसी है तो 2000 लोगों को बुलाया जाएगा, जितनी वैकेंसी है इंटू 20 लोगों को बुलाया जाएगा सेकंड स्टेज सीबीटी के लिए। और ये क्लियरली मेंशन था उनके सेंट्रलाइज्ड एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन में। तो और एक सवाल पूछा गया, इतने लोगों को क्यों बुला रहा है? तो इन्होंने ये बोला adequate candidates are given opportunity, हम ज्यादा लोगों को अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, इसमें क्या बुराई है दोस्तों, कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये भी क्लियर है। और एक कंफ्यूजन ये था, short listing should be done for 7 lakh candidates not 7 lakh roll numbers. देखिए दोस्तों, होता क्या है ना, आरआरबी एनटीपीसी में ग्रेजुएट लेवल एग्जाम भी है, 10+2 लेवल एग्जाम भी है। अब ऑब्वियस सी बात है, जो ग्रेजुएट लेवल होगा वो 10+2 लेवल भी दिया होगा। तो इस तरह क्या होता है ना, एक ही कैंडिडेट का नाम जो है अलग-अलग लेवल्स में हो सकता है। तो ये प्रॉब्लम को कैसे सॉर्ट आउट करेंगे, ये भी एक कंसर्न था। तो रेलवेज ने बोला है the short listing has been done level और post wise at the rate of 20 times notified vacancies as elaborated in the para 13 of the notification. देखिए लिस्ट में total seven lakh five hundred forty six roll numbers हैं, जो 20 टाइम्स नोटिफाइड वैकेंसी से ज्यादा है। वैसे नोटिफाइड वैकेंसीज कितना है, 35,281 है, ठीक है। तो फाइनली 35,281 डिस्टिंक्ट कैंडिडेट्स को ही सेलेक्ट करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि एक ही बंदा का नाम दो जगह होगा। ऐसा होने से क्या होगा, ये जो 35,281 वैकेंसी जो है वो फुल नहीं होगा, क्योंकि एक ही बंदे का नाम दो वैकेंसी में होगा। ऐसा नहीं होगा, इसलिए हमने 20 टाइम ज़्यादा लिया है। ये प्रॉब्लम कभी नहीं होगा, ये रेलवेज ने इंश्योर किया है। 35,281 डिस्टिंक्ट कैंडिडेट्स को सेलेक्ट किया जाएगा and one candidate will be appointed against only one post. एक ही कैंडिडेट को एक ही पोस्ट दिया जाएगा फाइनल जब लिस्ट आएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक ही कैंडिडेट का नाम दो दो पोस्ट में होगा, depending upon merit and preference, ठीक है। Hence no post will remain vacant. तो ये भी प्रॉब्लम नहीं है, रेलवे की तरफ से सारे क्लैरिफिकेशन आया है। तो स्टूडेंट्स ने ये जो प्रोटेस्ट किया उसे कुछ अच्छा फल निकला है, ये बता रहा है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, with regards to the delay in recruitment process, ये भी सवाल पूछा गया था, इतना डिले क्यों हुआ? 2019 का नोटिफिकेशन है भाई, 2022 में आप रिजल्ट पब्लिश कर रहे हो, वो भी स्टेज 1 का। तो रेलवे ने बोला दोस्तों, जो डेली जवाब है सबका, कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक मार्च 2020 से एंड हर स्टेट में अलग-अलग रेस्ट्रिक्शंस इंपोज किया था। फिर देखिए ये सीबीटी करने से, बेसिकली कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट करने से सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स वगैरह हमें मेंटेन करना था, तो इस वजह से हमें नंबर ऑफ शिफ्ट भी इंक्रीज करना पड़ा, ठीक है। वैसे first stage computer based test of 1 of 2019 में 133 शिफ्ट थे, ठीक है। So paper 3 general studies 2, government policies and interventions for development in various sectors and issues arising out of their design and implementation में न्यूज़ आपको काम आएगा। अगला न्यूज़ है Putin to attend Winter Olympics and meet Xi Jinping of China. देखिए विंटर ओलंपिक्स शुरू होने वाला है next week at Chinese capital Beijing. तो चाइना ने मैक्सिमम कंट्रीज के लीडर्स को बुलाया था विंटर ओलंपिक्स का इनॉग्रल सेरेमनी अटेंड करने के लिए। कुछ कंट्रीज ने तो डिले किया है कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के कारण, कुछ कंट्रीज तो और कुछ कारण से बोला है हम विंटर ओलंपिक्स के ओपनिंग सेरेमनी अटेंड नहीं करेंगे। अब देखिए रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने यह बोला है हम विंटर ओलंपिक्स अटेंड करेंगे। आप देखिए आजकल रशिया और चाइना के बीच में जो रिलेशन है काफ़ी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आपने सुना होगा ना दोस्तों, शत्रु के शत्रु जो होते हैं वो मित्र बन जाते हैं, तो वही पॉलिसी इधर भी इंप्लीमेंट हुआ है। आजकल चाइना और रशिया को आइसोलेट किया जा रहा है, दोनों की जो हरकतें उसी वजह से है। अब चाइना के बारे में बताने की ज़रूरत तो नहीं है, हम हर दिन कुछ ना कुछ चीज़ तो डिस्कस करते हैं चाइना के बारे में। और रशिया का क्या प्रॉब्लम है ये भी आपको पता होगा, जो यूक्रेन क्राइसिस है वही है। रशियन मिलिट्री करीब एक लाख ट्रूप्स जो है यूक्रेन बॉर्डर में ऑलरेडी डिप्लॉयड है और काफ़ी western countries including NATO, NATO भी ये बोला है अगर रशिया यूक्रेन को अटैक करेंगे तो हम रशिया के अगेंस्ट अटैक करेंगे। वैसे नाटो ट्रूप्स रशिया के अगेंस्ट कोई डायरेक्ट अटैक में नहीं निकलेंगे, एक बैक एंड सपोर्ट देगा हंड्रेड परसेंट, इसमें कोई डाउट नहीं है। वैसे United States of America Ukraine को काफ़ी सपोर्ट दे रहा है आजकल, तो ये चाइना को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा होगा, ये भी आपको पता होगा। आप देखिए दोस्तों, रशिया और चाइना के बीच में जो रिलेशन है काफ़ी बढ़ रहा है, क्योंकि दोनों कंट्रीज ऐसा है कि जो आइसोलेट किया जा रहा है, तो इसलिए ही हो सकता है रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने यह बोला है हम नेक्स्ट वीक विंटर ओलंपिक्स में जाएँगे और स्पेशली मिलेंगे चाइनीज प्रेसिडेंट जी जिनपिंग से और उनके साथ हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे ये भी बोला है। देखिए क्रेमलिन स्पोक्स पर्सन दिमित्री पेस्कोव ने क्या स्टेटमेंट दिया, I think this time of course a lot of time will be spend on an exchange of views on international issues, including strategic stability in Europe, security guarantees for Russia, security in Europe, Russia's dialogue with US and NATO and regional problems. देखिए ये मुझे स्टेटमेंट से ज्यादा कुछ वार्निंग नजर आ रहा है, आपको नहीं लगा? क्या बोला है? I think this time of course a lot of time will be spent on an exchange of views. मतलब देखिए ये पूरी दुनिया को ये बताना चाह रहा है रशिया और चाइना के जो रिलेशन है वो काफी अच्छे हैं। अगर रशिया के अगेंस्ट कोई कंट्री मिलकर कोई एक्शन करने की सोचेंगे तो चाइना ऑब्वियसली रशिया का हेल्प करने के लिए आएँगे। वैसे दोस्तों देखा जाएगा तो अभी तक रशिया यूक्रेन क्राइसिस के ऊपर चाइना ने कुछ नहीं बोला था, ठीक है, पर रिसेंटली चाइना ने कुछ बोला भी था। ये जो नाटो सिक्योरिटी का प्रेजेंस है यूक्रेन में उसके बारे में रशिया ने कुछ कमेंट, सॉरी चाइना ने कुछ कमेंट बोला भी था। मतलब थोड़ा बहुत चाइना ने रशिया को सपोर्ट दिया है अभी तक, पर ये मीटिंग के बाद हो सकता है ये जो सपोर्ट है और क्लियर हो जाएगा, ठीक है। वैसे Chinese foreign ministry last week बोला था it was firmly opposed to the actions that increased tensions when asked about US providing $200 million in military assistance to Ukraine. देखिए यूएस ने रिसेंटली 200 मिलियन डॉलर्स प्रोवाइड किया था as a military assistance to Ukraine, ये बात आपको पता होगा, लास्ट वीक ये हुआ था। तो तब चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री ने बोला था वो इस मूवमेंट को अपोज करते हैं क्योंकि पीस मेंटेन करना चाहते हैं चाइना भी। ये चाइना की तरफ से स्टेटमेंट है। अगर कोई टेंशन को इंक्रीज करने जैसा कोई एक्टिविटी करते हैं, जैसे देखिए अभी यूक्रेन को यूएस मिलिट्री असिस्टेंस दे रहा है तो ऑब्वियसली बात है रशिया इसमें छिड़ जाएगा, तो इस तरह की एक्टिविटी करना सही नहीं है, हम फैमिली अपोज करते करके चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री का एक स्टेटमेंट भी आया था। तो देखिए दोस्तों इशू यह है दोस्तों, यूएस और रशिया के बीच में प्रॉब्लम है, यूएस और चाइना के बीच में प्रॉब्लम है, तो वही इधर हुआ है, शत्रु के शत्रु मित्र बन गया है, ठीक है।
तो ये सब के बारे में हमने कई बार डिस्कस किया है। बेसिकली Harshit Dwivedi नाम के साथ आप सर्च कर सकते हो रशिया यूक्रेन क्राइसिस के बारे में मैंने एक वीडियो बनाया है, इन डिटेल में पूरा हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट के साथ डिस्कस किया है, आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा। आप देखिए दोस्तों, ये जो विंटर ओलंपिक्स में टू डजन लीडर्स मतलब 24 लीडर्स अटेंड करेंगे। अब कौन-कौन इसमें लिखा हुआ है, US, UK, Canada, Australia have announced a diplomatic boycott of the games. ठीक है, देखिए इन चार कंट्रीज तो नहीं आएँगे और इन चार कंट्रीज का जो रिलेशन है चाइना के साथ वो इतना ठीक नहीं है और इसलिए इन्होंने एक डिप्लोमेटिक बॉयकॉट अनाउंस किया था। ठीक है, तो पर उनके जो एथलेट्स है वो पार्टिसिपेट करेंगे। बेसिकली इनके जो लीडर्स है इनॉग्रल, अ, सेरेमनी वगैरह में नहीं जाएँगे। पर देखिए कौन-कौन आएँगे ये, ये, ये भी लिखा है। एक तो पुतिन है ऑब्वियसली, फिर सिंगापुर के प्रेसिडेंट हालिमा याकोब है, Abdel Fattah al Sisi of Egypt, crown prince Mohammed bin Salman of Saudi Arabia, president Alberto Fernandez of Argentina, prime minister Imran Khan of Pakistan. Obviously इनको तो जाना ही पड़ेगा, नहीं जाएगा तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा। ठीक है, और presidents of five Central Asian countries Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, ये भी अटेंड करेंगे। वैसे ये भी मैंने आपको बोला था कल जब मैंने आपको इंडिया सेंट्रल एशिया समिट के बारे में बोला था, सेंट्रल एशियन कंट्रीज और चाइना के बीच में जो रिलेशन है वो भी, वो भी काफ़ी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। काफ़ी इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी चाइना ने किया है सेंट्रल एशियन कंट्रीज में, इंडिया से ज़्यादा किया है। और सेंट्रल एशियन कंट्रीज और चाइना के बीच में जो रिलेशन है ना, वो मतलब ट्रेड रिलेशंस वो करीब 40 बिलियन डॉलर से ज़्यादा है, ये भी मैंने आपको बोला था। तो देखिए इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड जब आप न्यूज़ पढ़ते हो ना, आपको हर एक चीज़ को रिलेट करना पड़ेगा, तब आपको समझ में आएगा। ठीक है, इसके लिए न्यूज़पेपर हर दिन फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, तब जाके आपको समझ में आएगा एक एक स्टेटमेंट्स जब एक एक लीडर्स बोलते हैं या फिर इनके जो स्पोक्स पर्सन बोलते हैं इसके पीछे क्या है, ये समझ में आने के लिए आपको 100% इंटरनेशनल रिलेशन रिलेटेड न्यूज़ को पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, सो आई होप आपको समझ में आया होगा। Paper 3 general studies 2 international relations में न्यूज़ आपको काम आएगा। आज का final news, Google to invest up to 1 billion dollar in India's Bharti Airtel. देखिए, ये कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ में नहीं बोलूँगा, जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता रहा हूँ। जब आप कोई एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करते हो तो आपको हमारे देश में होने वाला जो भी मेजर इवेंट्स है ना, इसके बारे में पता होनी चाहिए। ठीक है, तो गूगल ने ऑलरेडी 2 साल पहले ये बोला था अपना एक डिजिटाइजेशन फंड के बारे में, वो 5 टू 7 ईयर्स में 10 बिलियन डॉलर इंडिया में इन्वेस्ट करेंगे। तो बेसिकली गूगल जो है अपना जो होल्ड है इंडिया में वो एक्सपांड करना चाहता है। ठीक है, तो गूगल कौन सा कंपनी ओन करते हैं बात को आपको पता ही होगा, अल्फाबेट इंक ओन करते हैं। तो इंडिया का भारती एयरटेल में वो 1 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट करेंगे। इसमें से 700 मिलियन जो है इक्विटी इन्वेस्टमेंट होगा, बेसिकली शेयर्स में होगा, एंड बाकी जो है that will be towards implementing commercial agreements including investment in expanding Airtel products and services etcetera etcetera. तो एक एयरटेल की जो प्रोडक्ट है, सर्विसेज है, उन सब में 300 मिलियन इन्वेस्ट करेंगे। बाकी जो 700 मिलियन है वो इनके शेयर्स में इन्वेस्ट करेंगे। ठीक है, तो जैसे ही न्यूज़ आया था सारे जो इन्वेस्टर्स है वो भारती एयरटेल के शेयर्स खरीदने के लिए लगे थे कल। तो भारती एयरटेल का शेयर भी बढ़ा है करीब 7%।
तो ये जो इन्वेस्टमेंट है वो एयरटेल को हेल्प करेगा अपनी डिवाइसेस डेवलप करने के लिए, home broadband, data centres, cloud adoption and develop five G networks etcetera etcetera. वैसे अगर देखा जाएगा तो पिछले कुछ सालों में इंडिया का जो टेलीकॉम मार्केट है that has been hit hard by a price war. ये बात आप सबको पता है। 2016 में जियो लॉन्च होने से पहले मोबाइल रिचार्जिंग के लिए जो पैसे लगता था वो सब बहुत ज़्यादा था और कोई कंपटीशन भी नहीं था इतना ज़्यादा कंपनीज के बीच में। पर जियो लॉन्च होने के बाद जियो सबसे पहले तो छः महीने फ्री वॉइस कॉल दिया, फ्री डाटा दिया, इसके बाद जो डाटा का प्राइसेस है वो कंसिडरेबली कट डाउन किया। तो इस वजह से बाकी जो मोबाइल कंपनी सर्वाइव नहीं कर पा रहा था, इसलिए उन्होंने भी अपना जो डाटा प्राइसेस वगैरह कट डाउन किया था। तो देखिए, तो पिछले कुछ सालों में हम यही देख रहे हैं इंडिया की जो टेलीकॉम मार्केट में जितने भी मोबाइल कंपनी है वो एक प्राइस वार में लगे हैं, ठीक है। वैसे दोस्तों एक बात मैं आपको बताऊं, ये जो 2016 से पहले ना इंडिया का टेलीकॉम मार्केट सबसे ज़्यादा डोमिनेट करता था भारती एयरटेल, सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर्स वगैरह एयरटेल का था। रिलायंस जो मुकेश अंबानी ओन करते हैं वो टेलीकॉम सेक्टर को छोड़ के बाकी सारे सेक्टर्स में एकदम टॉप था, केवल टेलीकॉम सेक्टर में वो राज नहीं कर पा रहा था। और जब 2016 में मुकेश अंबानी जियो लॉन्च किया, इसके बाद से उनके जो सब्सक्राइबर्स है वो बढ़ गया और भारती एयरटेल हो गया सेकंड। तो आज के हिसाब से सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर्स वगैरह जियो के पास है। तो एक ही सेक्टर में रिलायंस टॉप नहीं कर पा रहा था, उसमें भी टॉप किया, जो भी है। वैसे Jio, Airtel, Google now covers nearly 75% of India smartphone market, ये भी आपको पता होनी चाहिए। वैसे ये जो गूगल है ये रिलायंस में भी इन्वेस्ट किया था 2020 में जुलाई में 4.5 बिलियन डॉलर का, ठीक है, ये भी आपको पता होनी चाहिए। वैसे आजकल एयरटेल का सबसे बड़ा राइवल मोबाइल कंपनी भी जियो है, ये बात भी आपको पता है। Paper for general studies 3 foreign investments में ये न्यूज़ आपको काम आएगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको सारे न्यूज़ अच्छी तरह समझ में आया होगा। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस, कमेंट्स आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। लेक्चर का पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.